नमस्कार, SBT News पर पेश है श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें।
SBT News को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।
राजगढ़ पुलिस थाना प्रभारी रहे स्वर्गीय विष्णुदत्त बिश्नोई की पत्नी, बेटी और बेटे ने सोमवार को रायसीनगर के गांव में उनके निवास पर शोक व्यक्त करने पहुंचे वन मंत्री सुखराम बिश्नोई को पत्र देकर इस प्रकरण की सीबीआई जांच करने की मांग की है। वन मंत्री ने विष्णुदत्त के निधन पर परिवार के लोगों से मुलाकात करके सरकार की तरफ से गहरा शोक प्रकट किया। सीआई विष्णुदत्त की पत्नी उमेश बिश्नोई, बेटी 16 वर्षीय हर्षिता और 15 वर्षीय बेटे लक्ष्य ने मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। और अब रुख करते हैं अगली खबर की तरफ। बीकानेर संभाग के तीन सांसदों और चार विधायकों ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन देकर सीआई विष्णुदत्त बिश्नोई की आत्महत्या के मामले में सीबीआई जांच करने की मांग की है। सांसद निहाल चंद, केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल, नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल, रायसीनगर विधायक बलवीर लूथरा, नोखा विधायक बिहारी लाल बिश्नोई और श्री डूंगरगढ़ विधायक गिरधारी लाल व संगरिया विधायक गुरदीप सिंह शाहपीनी ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन देकर आत्महत्या प्रकरण की सीबीआई जांच करने की और दोषियों के खिलाफ कार्यवाही करने की मांग की। इधर हनुमानगढ़ के गोगामेड़ी पुलिस थाना क्षेत्र के गांव नेठराना में आधा दर्जन से अधिक लोगों ने एक घर में घुसकर एक व्यक्ति पर लाठियों से हमला कर दिया। घायल को सिरसा रेफर कर दिया गया है। पुलिस के अनुसार गांव नेठराना के रोहतास जाट ने रिपोर्ट दी है कि हनुमान जाट, उसकी पत्नी किताब, जयपाल, लीलाराम, राजेश, गुड्डी देवी और राजेश की पत्नी ने उसके घर में घुसकर लाठियों से उसके भाई आत्माराम पर हमला कर दिया। वो अपने भाई को भादरा के सरकारी अस्पताल लेकर पहुंचा, जहां से उसे सिरसा रेफर कर दिया गया। श्रीगंगानगर के विधायक राजकुमार गौड़ ने पुलिस अधिकारी विष्णुदत्त बिश्नोई के पैतृक गांव लुनेवाला में जाकर परिजनों को सांत्वना दी। परिजनों से बातचीत में विधायक ने कहा कि राजगढ़ में पदस्थापित थाना प्रभारी एक जांबाज पुलिस अधिकारी थे और उनकी पूरी प्रदेश में एक अलग और साफ सुथरी ही छवि थी। वे उसी की बदौलत ही आज सबके चहेते बने थे। इधर हनुमानगढ़ में कोरोना संक्रमण को लेकर सोमवार को जिला अस्पताल से कुल एक सौ चौपन सैंपल बीकानेर भेजे गए। पीएमओ डॉक्टर एमपी शर्मा ने बताया कि एक सौ चौपन सैंपल में से जिला अस्पताल में 22, भादरा में 114 और संगरिया में 18 सैंपल लिए गए हैं, जिसमें मुंबई, गुजरात, एपिसेंटर और खांसी जुकाम के लक्षण वाले लोग शामिल हैं। अब तक कुल 2977 सैंपल बीकानेर भेजे जा चुके हैं, जिनमें से 2780 नेगेटिव हैं। हनुमानगढ़ के गोलवाला पुलिस थाना क्षेत्र में बैरागियों की ढाणी में एक परिवार ने दूसरे परिवार पर लाठियों से हमला कर दिया। हमले में एक पक्ष की दो महिलाओं सहित कई जने घायल हो गए। पुलिस के अनुसार पवन ने रिपोर्ट दी कि धनराज, महेंद्र, सुरेश, धनराज की पत्नी, महेंद्र की पत्नी, सुरेश की पत्नी ने उसके घर में घुसकर लाठियों से हमला कर दिया। हमले में उसके भाई कृष्णलाल, भाई की बेटी भावना, भाई की पत्नी और उसकी पत्नी घायल हो गई। पुलिस ने बताया कि सभी घायलों को सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। राजगढ़ व्यापार मंडल ने पुलिस थाने में सीआई विष्णुदत्त बिश्नोई की प्रतिमा लगाने का प्रस्ताव प्रशासन को दिया है। व्यापार मंडल पदाधिकारी उपखंड अधिकारी को इस संबंध में ज्ञापन देकर अपना प्रस्ताव पेश करेंगे।
गौरतलब है कि संगरिया से चूरू के राजगढ़ में तबादला होने के बाद सीआई विष्णु दत्त ने जनसहयोग से लाखों रुपयों की लागत से थाने के नए भवन का निर्माण करवाया था। उनकी कार्यशैली को आम आदमी पसंद करता था। हनुमानगढ़ के गांव सूरतपुरा में स्थित एक दुकान में घुसकर दुकानदार से मारपीट करने की घटना सामने आई है। झगड़े में दुकानदार घायल हो गया। भिरानी पुलिस ने घायल की रिपोर्ट पर मुकदमा दर्ज किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।